So hello students, मैं Deepak Baghel आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है U-SCORE CLASSES। और आज की इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं Class 10th की science. Okay, and I am going to start with chemistry of class 10th। और chemistry में हम पढ़ेंगे आज chapter number second which is acids, base and salt. Okay, but before starting the chapter let us discuss today's thought. And today's thought is everything is theoretically impossible until it's done. देखो, लाइफ में हर एक काम हमें तब तक इम्पॉसिबल लगता है जब तक कि हम उस काम को कर ना लें। और सोचो कोई भी काम हमें इम्पॉसिबल क्यों लगता है? या तो काम बहुत ज़्यादा टफ होगा, या फिर हम क्या करते हैं, हम अपनी सोच को इतना नेगेटिव बना लेते हैं कि हम उस काम को कर ही नहीं सकते, और इसीलिए वो काम जो है हमारे लिए कैसा हो जाता है, इम्पॉसिबल हो जाता है। लेकिन अगर एक बार हम उस काम को कर लें तो उसके बाद वही काम हमें ईजी लगने लगता है, यार ये बहुत आसान था, ये तो मैं आराम से कर सकता हूँ। लाइक लाइक मैं आपकी क्लास की बात करूँ, आप क्लास में पढ़ते हो तो कोई भी टॉपिक अगर ऐसा हो कि तुम्हें समझ में ना आया हो एक बार में, ठीक है, तो आप कहते हो यार ये तो बहुत टफ है। लेकिन अगर वही टॉपिक अगर आपको कोई समझा दे एक बार तो फिर ये रहता है अरे ये तो इतना ईजी था, ये तो बहुत आराम से हो जाता, ठीक है, बस मैंने किया नहीं शायद इसलिए मेरे से हुआ भी नहीं। लेकिन अगर वहीं आपने पहले से कोशिश की होती या पहले से आपने उसमें ध्यान दिया होता तो शायद वही चीज़ आपको पहले भी ईजी लगती, ठीक है। इम्पॉसिबल क्यों लग रही थी? अपने मन में एक थिंकिंग रखी कि ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा टफ है। एंड सेकंड थिंग is कि हमने उस काम को करने के लिए या फिर उस चीज़ को समझने के लिए अपनी तरफ से कोई अटेम्प्ट किया ही नहीं, ठीक है, और that's why वो चीज़ कैसी होगी, टफ होगी। तो द बेसिक थिंग is कि जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें अपना 100% दो, कभी ना कभी आपका वो काम जो है ज़रूर हो जाएगा, ठीक है। And be positive and stay focused, और जो भी काम कर रहे हो बस ध्यान से करना है, ओके। तो चलिए अब क्लास को स्टार्ट करते हैं और आज क्या पढ़ने वाले हैं हम, chapter second. And what is chapter second? It is acids, base and salts. Okay, तो अब एक एक करके इनके बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि चैप्टर में पढ़ना क्या क्या है। भाई अगर चैप्टर की बात करें तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे यहाँ acid, बेस और सॉल्ट के बारे में, इनके बारे में कुछ बेसिक सी चीज़ें पढ़ेंगे। देन उसके बाद हम पढ़ेंगे कुछ chemical properties of acids and base, and उसके बाद पढ़ेंगे हम कि acid और बेस जो हमारे पास होते हैं उनमें क्या क्या चीज़ कॉमन होती है, क्या उनमें कॉमन है। देन उसके बाद पढ़ेंगे कि भाई कि जितने भी acid या बेस सॉल्यूशंस हमारे पास हैं वो कितने स्ट्रॉन्ग हैं या फिर कितने वीक हैं। देन उसके बाद हम पढ़ेंगे अबाउट द सॉल्ट्स, कि सॉल्ट्स कितने टाइप के होते हैं, ठीक है, उनको किस तरह से सिंथेसाइज किया जाता है, क्या क्या उनके यूजेस हैं हमारी लाइफ के अंदर, ओके। तो ये सारे टॉपिक्स हम इस चैप्टर के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो फिलहाल के लिए हम स्टार्ट करते हैं with the acid and base. तो acid के और बेस के बारे में थोड़ा बेसिक पढ़ लेते हैं कि भाई acid Base क्या होते हैं, ओके। तो देखो अगर मैं acid और बेस की बात करूं तो देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूं टेस्ट की, ठीक है, तो जितने भी acid हमारे पास होते हैं इनका टेस्ट कैसा होता है, सॉर होता है, खट्टा टेस्ट होता है, ठीक है। वहीं अगर मैं बेसिस की बात करूं तो जितने बेस हमारे पास उनका टेस्ट कैसा होता है, बिटर। और बिटर मतलब क्या होता है, कड़वा, ठीक है। तो जितने भी बेस हमारे पास होंगे इन बेस का जो टेस्ट होगा कैसा होगा? कड़वा होगा। ओके, देन इसीलिए कुछ और पॉइंट डिस्कस करते हैं। React with some metals to give off hydrogen gas. देखो जितने भी एसिड्स होते हैं ये हमेशा क्या करते हैं, मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं और हाइड्रोजन गैस रिलीज कर देते हैं। या फिर मैं सिंपली कह दूं कि जितने भी एसिड्स हैं जब मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं तो ये मेटल्स को कोरोड करना शुरू कर देते हैं, मतलब उसको एक तरह से मैं कह सकता हूँ खराब करना शुरू कर देते हैं। लाइक तुमने चैप्टर फर्स्ट में एक टॉपिक पढ़ा होगा कोरोजन, ठीक है। तो ये कोरोजन जो है उसी वर्ड से एक ये वर्ड बनाया हमारा कोरोड, कि जितने भी एसिड्स हैं वो क्या करते हैं, वो मेटल्स को कोरोड कर देते हैं, खराब कर देते हैं और हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं। And next is they conduct electricity in the solution. जितने भी एसिड्स हैं अगर इनको हम एक्वस सॉल्यूशन बना दें या फिर इनको मोल्टन स्टेट में लें तो ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं। Okay, as they have ions present in them. Then अगर हम बेसिस की बात करें तो भाई एक पॉइंट हमने पहले डिस्कस कर लिया कि बेस जितने भी है कैसे होते हैं, सारे बिटर होते हैं यानी कड़वे होते हैं। देन अगर इनको टच किया जाए तो ये कैसा फील कराते हैं, थोड़ा स्लिपरी फील कराते हैं, लाइक सोप हो गया, ठीक है, सोप हो गए, डिटर्जेंट्स हो गए, जब इनको टच करते हैं तो थोड़ा सा मतलब कैसा लगता है कि थोड़ा सा कैसा स्लिपरी सा है, ठीक है। Then they dissolve fat and oils, इसके अंदर आराम से फैट और ऑयल जो है वो बड़ी इजीली डिसॉल्व हो जाते हैं। तो ये कुछ बेसिक से डिफरेंस थे acid और बेस के बारे में कि भाई acid Base क्या होते हैं, किस तरह से इनको क्लासीफाई करते हैं। बाकी इनके बारे में भी और डिटेल में हम कुछ डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं। देन इसके बाद एक क्लासिफिकेशन किया जाता है इसका पीएच के बेसिस पे, ठीक है। देखो जितने भी एसिड्स हैं इनका जो पीएच होता है वो हमेशा जीरो टू सेवन लाई करता है। अगर किसी भी सब्सटेंस का पीएच जीरो टू सेवन है तो वो सब्सटेंस कैसा कहलाएगा, एसिडिक कहलाएगा। वहीं अगर मैं बात करूं बेसिक सब्सटेंसेस की तो जितने भी बेसिक सब्सटेंसेस हैं इनका जो पीएच है वो सेवन टू फोर्टीन लाई करता है। ओके, अगर किसी भी सब्सटेंस का पीएच सेवन से फोर्टीन के बीच में है तो वो सब्सटेंस कैसे कहलाएगा, बेसिक कहलाएगा। और अगर किसी सब्सटेंस का पीएच एग्जैक्टली सेवन है तो वो सब्सटेंस कैसे कहलाएगा, न्यूट्रल। ओके, मतलब ना तो वो एसिडिक है ना ही वो बेसिक है। बात क्लियर है। और एक चीज और कि किसी भी सब्सटेंस का पीएच, अगर मैं बात करूं एसिडिक सब्सटेंस की, जितना ज़्यादा कम होगा, लाइक जीरो वन टू थ्री के आसपास जितना होगा उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग acid होगा। वहीं अगर बेस की बात करें तो किसी भी सब्सटेंस का पीएच जो है जितना जो है ज़्यादा होगा, अगर पीएच ज़्यादा होगा फोर्टीन की तरफ जितना, मतलब जितना फोर्टीन के क्लोज होगा उतना ही बेस स्ट्रॉन्ग होगा। ओके, और वहीं पीएच अगर जितना जीरो के पास होगा उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग acid होगा। ओके, अगर मैं आरएनएस कंसेप्ट की बात करूं तो आरएनएस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग जो acid, जितने भी एसिड्स होते हैं, acid हम सिर्फ उनको कहेंगे जो हमारे हाइड्रोजन आयन जो हैं वो रिलीज करें, यानी कि एच प्लस आयंस रिलीज करें। मतलब मैं सिंपली कहता हूँ कि पॉजिटिव आयंस जो हैं वो रिलीज करते हो। अगर कोई भी सब्सटेंस जो है, कोई भी स्पीसीज जो अगर पॉजिटिव आयन रिलीज करती है तो हम कहेंगे भाई कि वो सब्सटेंस कैसा है, एसिडिक है। वहीं इसका उल्टा अगर देखें तो बेस की बात करें तो बेस में क्या होगा, अगर कोई भी सब्सटेंस अगर OH माइनस आयंस क्रिएट करती है, OH माइनस आयंस प्रोड्यूस करती है तो वो सब्सटेंस कैसा कहलाएगा, बेसिक सब्सटेंस कहलाएगा। और ये OH माइनस आयंस क्या कहलाते हैं, हाइड्रोक्सिल आयंस कहलाते हैं। ओके, देन इसके बाद अगर मैं बात करूँ ब्रॉन्स्टेड लॉवरी कंसेप्ट की, तो ब्रॉन्स्टेड लॉवरी कहते हैं भाई कि an acid is a species that can donate a proton to another species. मतलब कोई भी एक acid जो है ये वो स्पीसीज होती है जो प्रोटॉन्स को डोनेट कर सके। तो भाई अब क्योंकि डोनेट कर रही है तो मैं इसको डोनर स्पीसीज भी कह सकता हूँ। ओके, देन अगर मैं बेस की बात करूँ तो बेस मेरा वो स्पीसीज है जो प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर सकता हो। भाई तो ये डोनर्स हैं तो ये एक्सेप्ट कर रहे थे, क्या कहलाएँगे, एक्सेप्टर्स। तो इनको हम क्या कहेंगे, एक्सेप्टर्स कहने वाले हैं। देन लास्ट कंसेप्ट बात करें तो ये क्या है हमारा लेविस कंसेप्ट। तो लेविस कंसेप्ट कहता है भाई कि an acid is a species that can accept an electron pair. कोई भी स्पीसीज अगर इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट कर सकती हो तो वो स्पीसीज क्या कहलाएगी, वो स्पीसीज एसिडिक कहलाएगी। तो इसको मैं क्या कह सकता हूँ भाई, ये क्या है मेरी एक्सेप्टर है। अब देखो यहाँ पे एक्सेप्टर था, यहाँ पे एक्सेप्टर कौन है ये, और ये एक्सेप्टर तो है लेकिन क्या एक्सेप्ट कर रहा है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है। तो दैट्स वाई हम क्या बोलते हैं इसको, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है। सेम भाई यहाँ पे क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहेगा। तो कोई भी सब्सटेंस बेसिक कब कहलाएगा इसके अकॉर्डिंग कि अगर कोई सब्सटेंस जो है वो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकता हो तो वो सब्सटेंस क्या कहलाएगा, बेस कहलाएगा। ठीक है, उसको क्या बोलेंगे हम, इलेक्ट्रॉन डोनर। ओके, तो ये कुछ डेफिनेशंस हैं एसिड्स और बेस की। ठीक है, देन इसके बाद आगे देखो, आगे हम पढ़ते हैं test of acid and base. ठीक है भाई, अब तक तो हम बेसिक चीज़ें पढ़ ली कि भाई acid क्या होते हैं और बेस क्या होते हैं, अलग अलग डेफिनेशंस भी पढ़ ली। अब बात आती है टेस्टिंग की भी कि किस तरह से टेस्ट किया जाएगी कोई भी सब्सटेंस acid है या बेस है। हमने स्टार्टिंग में एक चीज़ पढ़ी थी कि कोई भी सब्सटेंस अगर सॉर है तो acid है और कोई भी सब्सटेंस अगर बिटर है तो बेस है। लेकिन अब ऐसा तो है नहीं कि हम हर सब्सटेंस को ऐसे टेस्ट करें और बता दें भाई ये कौन acid और कौन बेस है, क्योंकि बहुत सारे जो एसिड्स हैं या फिर बहुत सारे जो बेस हैं वो इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं कि वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा पॉइजनस हो सकते हैं। ठीक है, तो दैट्स वाई इनको हम टेस्ट करने के लिए कुछ अलग चीज़ें जो हैं यूज़ करते हैं। और क्या चीज़ यूज़ करते हैं मेनली, हम यूज़ करते हैं यहाँ indicators. ठीक है, अब अगर हम बात करूँ indicators की तो ये वर्ड आपने पहले भी सुना होगा। देखो जितने भी ऑटोमोबाइल्स होते हैं, लाइक मैं बात करूँ कार की, बाइक्स की, स्कूटीज़ की, हर ऑटोमोबाइल में indicators जो हैं वो लगे होते हैं। और indicators क्या होते हैं मेनली, ये कुछ छोटी-छोटी लाइट्स होती हैं, रेड या, या रेड या फिर ऑरेंज कलर की लाइट्स होती हैं। ठीक है, और ये कैसी है, एक तरह से ब्लिंकिंग लाइट होती हैं। अगर कोई भी गाड़ी अगर चल रही है, लाइक बाइक चल रही है, ठीक है, तो वो क्या करता है कि अगर उसको कहीं मुड़ना हो, लाइक उसको अगर टर्न लेना है राइट की तरफ या टर्न लेना है लेफ्ट की तरफ, क्या करेगा वो, जिस तरफ वो टर्न लेना चाहता है वो उस तरफ के indicators जो है ऑन कर देता है, और उसे उसके पीछे आने वाली जितने भी और ऑटोमोबाइल्स हैं या फिर उससे आगे कोई भी अगर आ रहा है तो उन्हें एक इंडिकेशन मिल जाता है कि हाँ भाई कि ये जो हमारा ऑटोमोबाइल है, ये जो बाइक है या जो कार है वो राइट की तरफ मुड़ने वाली है फिर लेफ्ट की तरफ मुड़ने वाली है। ओके, सेम काम indicators करते हैं एसिड्स और बेस के लिए। तो यहाँ दो तरह के indicators होते हैं मेनली। एक तो ऐसे indicators होते हैं जो अलग-अलग सॉल्यूशंस में अलग-अलग कलर शो करते हैं। ठीक है, लाइक acid में कुछ और कलर शो करेंगे और बेस में कुछ अलग कलर शो करते हैं। और कुछ indicators ऐसे, ऐसे होते हैं जो एसिड्स या बेस के अंदर अपनी स्मेल चेंज कर देते हैं, मतलब उस जो सॉल्यूशन होगा उसके स्मेल में कुछ ना कुछ चेंजेस वो ला देते हैं। ओके, तो जो indicators हैं मेनली दो टाइप के होते हैं, एक तो होते हैं हमारे acid base indicators, एक होते हैं हमारे olfactory indicators. अगर हम बात करूं acid base indicators की, तो acid base indicators जो हैं बेसिकली वो indicators हैं जो क्या करते हैं, जो एसिडिक सॉल्यूशन में और बेसिक सॉल्यूशन में डिफरेंट डिफरेंट कलर शो करते हैं। लाइक एसिडिक सॉल्यूशन में कुछ और कलर शो करेंगे, बेसिक सॉल्यूशन में कुछ और कलर शो करते हैं। और अगर मैं बात करूं olfactory indicators की, तो olfactory indicators मेरे वो indicators हैं जो acid सॉल्यूशंस में या बेस सॉल्यूशन में कुछ अलग अलग स्मेल्स या अलग अलग ऑर्डर्स जो हैं वो प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, तो उससे हमारे लिए उन सॉल्यूशंस को डिफ्रेंशिएट करना काफ़ी ईजी हो जाता है। ठीक है, तो ये तो बात होगी indicators की। ठीक है, अब इनको थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं। लाइक सबसे पहले हम बात करते हैं acid base indicators. तो acid base indicators भी फर्दर दो टाइप के होते हैं, एक तो नेचुरल indicators और एक सिंथेटिक indicators. वहीं अगर मैं बात करूं, देखो नेचुरल इंडिकेटर की बात करूं तो वैसी बात है भाई, नेचुरल इंडिकेटर कौन सा इंडिकेटर होगा, वो इंडिकेटर जो हमें नेचर में मिलता है। ठीक है, और नेचर में कौन कौन से इंडिकेटर मिलते हैं, litmus, red cabbage leaf extract. ठीक है, तो ये पूरा एक ही था, तो ये तो हो गया नेचुरल। एंड then synthetic की बात करें तो सिंथेटिक हमारे वो indicators हैं जो हम लेबोरेटरीज में सिंथेसाइज करते हैं। देखो जहां भी वर्ड सिंथेटिक आ गया मतलब वो चीज़ जो है वो कैसी होगी, हमेशा मैन मेड होगी। और क्योंकि हम बात कर रहे हैं indicators की, और वो भी हम बात कर रहे हैं किसमें, chemistry फील्ड के अंदर, तो chemistry फील्ड में जितने भी इन्वेंशन होते हैं मेनली कहाँ होते हैं, लेबोरेटरीज में होते हैं या फिर कुछ इंडस्ट्रीज में होते हैं। ठीक है, तो हम कहते हैं कि भाई कि सिंथेटिक indicators हमारे वो indicators हैं जो लेबोरेटरीज में या फिर इंडस्ट्रीज में प्रिपेयर किए जाते हैं। Okay, and examples are methyl orange and phenolphthalein. ये कुछ एग्जाम्पल्स हो गए सिंथेटिक indicators के। ओके, तो अब बात करते हैं कुछ indicators की कि indicators जो हैं किस किस कंडीशन में किस तरह के कलर शो करते हैं। लाइक सबसे पहले बात करते हैं नेचुरल indicators की, और नेचुरल इंडिकेटर में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे अबाउट द लिटमस. तो अगर मैं लिटमस की बात करूं तो लिटमस सोल्यूशन जो है, लिटमस पेपर जो है हमारे पास दो कलर में अवेलेबल होता है, या तो रेड या फिर ब्लू। ओके, तो ये क्या करते हैं कि ये जो सॉल्यूशंस हैं, ये जो लिटमस पेपर होगा हमारा क्या करता है, ये अलग अलग कंडीशंस में अलग अलग कलर शो करता है। लाइक अगर मैं बात करूं न्यूट्रल सोल्यूशन की, तो ये न्यूट्रल सोल्यूशन के अंदर हमेशा पर्पल कलर शो करेगा। और वहीं अगर मैं बात करता हूं एक एसिडिक सोल्यूशन की, तो एसिडिक सोल्यूशन में जो हमारा लिटमस पेपर होगा या लिटमस सोल्यूशन होगा किस तरह कलर शो करेगा, रेड, और बेसिक में कैसा कलर शो करेगा, ब्लू। ठीक है भाई, अगर मैं ये कहूँ कि अगर मैं रेड लिटमस पेपर जो है या रेड, रेड सोल्यूशन जो है वो यूज़ कर रहा हूँ, तो जो रेड सोल्यूशन होगा क्या करेगा कि जब भी इसको मैं न्यूट्रल सोल्यूशन में डालूंगा तो न्यूट्रल सोल्यूशन में ये हमेशा पर्पल कलर ही शो करेगा। वहीं बेसिक में रेड था और रेड कलर शो करता है, it means यहाँ पे कोई कलर चेंज होगा ही नहीं, भाई रेड है तो रेड ही रहने वाला है। लेकिन जैसे ही इसको हम बेसिक सोल्यूशन में डालेंगे तो इसका कलर कैसा हो जाएगा, ब्लू। ओके, तो it will turn red to blue. ठीक है, देखो इसके बाद हम बात करते हैं रेड कैबेज एक्सट्रैक्ट की। अगर मैं रेड कैबेज एक्सट्रैक्ट की बात करूं तो रेड कैबेज एक्सट्रैक्ट जो है ये न्यूट्रल सॉल्यूशंस के अंदर रेड कलर का शो, रेड कलर शो करेगा। वहीं एसिडिक सॉल्यूशन में प्लेस करता हूं तो एसिडिक सॉल्यूशन में ये कलर देगा कैसा, रेड, और बेसिक सॉल्यूशन में इसका कलर कैसा हो जाएगा, ग्रीन। ओके, देन इसके बाद बात करते हैं कुछ सिंथेटिक indicators की। अब सिंथेटिक इंडिकेटर कौन से थे? सिंथेटिक indicators हमारे वो indicators थे जो हम लेबोरेटरी में प्रिपेयर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फिनोफ्थलीन की, और फिनोफ्थलीन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि जितने भी हम मेनली जितने भी हम टाइट्रेशंस करते हैं मेनली हम फिनोफ्थलीन की प्रेजेंस में ही करते हैं, ठीक है। देखो फिनोफ्थलीन जो है बेसिकली कलरलेस सॉल्यूशन होता है। जब इसको हम जो है, ठीक है, किसी भी एक न्यूट्रल सोल्यूशन के अंदर डालेंगे तो न्यूट्रल सोल्यूशन इसका जो कलर रहेगा कैसा रहेगा, कलरलेस रहेगा। वहीं अगर इसको acid डालें तो भी इसका कलर कैसा रहेगा, तो भी इसका कलर जो है वो कलरलेस ही होने वाला है। और इन लास्ट अगर मैं इसको बेसिक सोल्यूशन डालता हूँ तो बेसिक सोल्यूशन में इसका कलर कैसा हो जाएगा, पिंक हो जाएगा। ओके, तो ये तो बात होगी फिनोफ्थलीन की। देन अगर मैं मिथाइल ऑरेंज की बात करता हूँ तो मिथाइल ऑरेंज जो है उसका भी सेम है कि भाई अगर मैं इसको न्यूट्रल सोल्यूशन में रखता हूँ तो न्यूट्रल सोल्यूशन में इसका जो कलर है ब्लू, ओके, ब्लू रहने वाला है। और अगर बात करें हम बेसिक सॉरी एसिडिक सोल्यूशन की तो एसिडिक सोल्यूशन में इसका कलर ब्लू ही रहेगा और बेसिक सोल्यूशन में इसका जो कलर है वो ऑरेंज से कैसा हो जाएगा, येलो हो जाएगा, ठीक है, थोड़ा पेल येलो हो जाएगा। तो ये कुछ अलग-अलग indicators हैं जो अलग-अलग कंडीशंस में अलग-अलग कलर शो करते हैं, ठीक है। तो देखो अगर हम बात करूँ फिनोफ्थलीन की या मिथाइल ऑरेंज की तो देखो यहाँ पर ये भी, यहाँ जो है न्यूट्रल सोल्यूशन कलरलेस था, यहाँ भी कलरलेस था। और सेम यहाँ अगर बात करूँ मिथाइल ऑरेंज की तो यहाँ ब्लू और यहाँ भी कैसा है ब्लू। वहीं बात करूँ मैं रेड कैबेज एक्सट्रैक्ट की तो यहाँ रेड दिखा रहा है, यहाँ भी रेड दिखा रहा है। तो इनके थ्रू अगर मैं किसी भी एक मतलब नेचुरल न्यूट्रल सोल्यूशन को या फिर मैं एसिडिक सोल्यूशन को अगर क्लासीफाई करना चाहूँ तो यहाँ इनके थ्रू इनको क्लासीफाई करने में थोड़ा सा कैसा होगा, अगर डिफ्रेंशिएट करना चाहूँ तो क्या होगा, डिफ्रेंशिएट, इनको डिफ्रेंशिएट करने में थोड़ी दिक्कत होती है, ठीक है। वहीं अगर लिटमस यूज़ करता हूँ तो लिटमस यूज़ करने पे जो है हम ये क्या करता है, ये हर कंडीशन में कुछ डिफरेंट कलर शो कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए इसको हम यूनिवर्सल इंडिकेटर भी कह देते हैं, क्योंकि ये इंडिकेटर जो है हम मेनली यूज़ करते हैं, ठीक है। ये इंडिकेटर मेनली यूज़ करते हैं लेबोरेटरीज के अंदर किसी भी एक सब्सटेंस, किसी भी एक सोल्यूशन को आइडेंटिफाई करने के लिए, ओके। तो आज की क्लास में हम सिर्फ इतना ही पढ़ने वाले हैं। बाकी आपको अभी भी कोई डाउट हो या कोई चीज़ मुझसे छूट गई हो, ठीक है, तो आपको कमेंट करके जरूर बताना है, ठीक है। तो बाकी मिलते हैं बाकी की वीडियोस में। Till then bye bye, take care, stay home, stay alive.